नमस्कार, मैं हूं तोरल और आप देख रहे हैं Tatkal News Live. महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने आज प्रकाश आंबेडकर की वंचित बहुजन आघाड़ी के साथ गठबंधन की घोषणा की है। बताया जा रहा है कि आने वाले बीएमसी चुनाव के मद्देनजर ये घोषणा की गई है। पिछले साल शिवसेना के विभाजन के बाद यह पहला बड़ा चुनाव है। प्रकाश आंबेडकर ने इस मौके पर कहा कि कांग्रेस अभी गठबंधन में शामिल नहीं हुई है, लेकिन उन, उन्हें उम्मीद है कि शरद पवार की राकांपा साथ आएगी। शिवसेना के उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाला गुट और प्रकाश आंबेडकर का वंचित बहुजन आघाड़ी के गठबंधन की चर्चा काफी दिनों से चल रही थी। दरअसल प्रकाश आंबेडकर ने महाराष्ट्र एकनाथ शिंदे के नेतृत्व वाले गुट और भारतीय जनता पार्टी के साथ हाथ मिलाने से इनकार कर दिया था। इसके बाद से ही ये संभावना जताई जा रही थी कि प्रकाश आंबेडकर उद्धव ठाकरे के साथ जाएंगे। गठबंधन की घोषणा करते हुए उद्धव ठाकरे ने कहा, आज 23 जनवरी को बाला साहेब ठाकरे की जयंती है। मैं संतुष्ट और खुश हूं कि महाराष्ट्र के कई लोग चाहते हैं कि हम एक साथ आए। प्रकाश आंबेडकर और मैं आज यहाँ गठबंधन बनाने के लिए आए हैं। मेरे दादा और प्रकाश आंबेडकर के दादा सहकर्मी थे और उन्होंने उस समय सामाजिक मुद्दों के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी। ठाकरे और आंबेडकर का इतिहास रहा है। अब उनकी आने वाली पीढ़ियां देश के मौजूदा मुद्दों पर लड़ने के लिए यहाँ है। प्रकाश आंबेडकर ने कहा कि गठबंधन देश में नई राजनीति की शुरुआत का प्रतीक है। उन्होंने कहा, हम सामाजिक मुद्दों पर विरोध प्रदर्शन आयोजित करते हैं। हम सामाजिक मुद्दों पर जीतते हैं या नहीं, यह मतदाताओं के हाथ में है, लेकिन ऐसे लोगों को चुनाव लड़ने के लिए सीट देना राजनीतिक दलों के हाथ में है। अभी तक केवल हम दोनों हैं। कांग्रेस ने अभी तक गठबंधन को स्वीकार नहीं किया है। मुझे उम्मीद है कि शरद पवार भी गठबंधन में शामिल होंगे। इससे पहले उद्धव ठाकरे की शिवसेना के एक नेता ने कहा, शिव शक्ति और भीम शक्ति बीएमसी चुनाव से पहले एक साथ आएंगे। ठाकरे और आंबेडकर ने नवंबर में प्रबोधनकार डॉट कॉम शिवसेना संस्थापक बाल ठाकरे के पिता प्रबोधनकर ठाकरे को समर्पित एक वेबसाइट के शुभारंभ के लिए एक मंच साझा किया था।